नमस्कार दोस्तों, मैं VINOD KUMAR आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल के अंदर। आज मैं दिखाने वाला हूं पानी की, पानी में बढ़ने वाली छोटी-छोटी गोलियां। तो दोस्तों ये है छोटी-छोटी गोलियां पानी की, और ये पानी में डालने के बाद रात भर में फूल के बड़ी हो जाती हैं। और ये देखने में जितनी छोटी दिखती हैं, पानी में डालने के बाद उतनी बड़ी हो जाती हैं। और ये जो मेरे हाथ में है स्कॉर्पियो, इसको आप देख रहे हैं, ये, ये भी फूल के बड़ा हो जाएगा। और ये सब देखने में जितने छोटे दिख रहे हैं, जब ये फूल जाते हैं तो ये आकार में अपने बहुत बड़े हो जाते हैं। और ये एक वैसे तो चाइनीज़ आइटम है। और तो दोस्तों ये मैंने अब ये जैसे मैंने ये स्कॉर्पियो को इधर कर दिया, और ये सब जो इतने आप देख रहे हैं ना, इसमें कई सारे जो कीट पतंगे हैं जो सब बढ़कर बड़े हो जाएंगे। मैं इसे एक गिलास में इकट्ठा कर लेता हूँ, इसे मेरे हाथ में आप देख रहे हैं। तो इन सबको मैं इकट्ठा करके और ये सारी ये सब चाइनीज़ आइटम होता है, इसमें कुछ भी ये इंडियन नहीं है, ये सब, सब चाइनीज़ आइटम है। और इसकी खासियत ये है कि इसके रेट बहुत कम होता है। जैसे ये मैंने अभी ये, ये गुबड़ेला, हिंदी भाषा में उसे गुबड़ेला बोलते हैं। और ये मक्खी, ये भी मक्खी, मतलब कई तरीके के कीट पतंगे हैं, ये सब बड़े हो जाते हैं, ये सब फूल फूल के बढ़ जाते हैं। और मात्र बहुत सस्ता है। खैर दिल्ली में तो बहुत सस्ता है, अब दिल्ली से बाहर का तो मुझे पता नहीं दोस्तों, लेकिन दिल्ली में तो ये बहुत सस्ता है। मात्र पाँच दस रुपये में इसके पैकेट मिल जाते हैं, कोई ज़्यादा महंगी चीज़ नहीं है। और अब मैंने इसे गिलास में इकट्ठा कर लिया और अब हम इसे भिगो देंगे। और भिगोने के बाद इसे हम अब सुबह देखेंगे कि ये कितने बड़े-बड़े हो गए, और फिर हम आगे का प्रयोग आगे करेंगे। तो इसे मैं भिगोने जा रहा हूँ दोस्तों, और इसे मैं भिगो देता हूँ। इसे मैं डब्बे में डालने जा रहा हूँ। ये मैंने भिगो दिया। अब हम इसे रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और सुबह इसको हम देखते हैं कि ये कितने बड़े-बड़े हो गए। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, मिलते हैं सवेरे।
तो जैसा कि दोस्तों रात भर के बाद अब ये मेरे बबल्स फूल गए हैं और अब अब हम इस पर अपना प्रयोग करेंगे और देखते हैं कि कितने बड़े बड़े हो गए। आ, ये लगभग फूल गए हैं, ठीक है, जैसे हमने सोचा था बस था तो लगभग फूल ही गए हैं। थोड़े से और बड़े होते, अगर एक आध दिन और हम भिगो के रखते तो और बड़े हो जाते, लेकिन ठीक है, हमारे लिए ये ठीक है, हम हमें चाहिए भी इतने बड़े बड़े थे। तो अब हम इसका प्रयोग क्या है कि हम इसे नाजी बम के साथ उड़ा के देखेंगे कि नाजी बम में इसका क्या होता है। और इसके लिए अब हम क्या करेंगे कि आउटडोर चलेंगे और आउटडोर चलने से पहले ज़रा सा एक चीज़ और है, तो ये चीज़ें हमारी सारी फूल गई और कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है इसमें। देखिए ये कलर बहुत अच्छा आ रहा है। और ये स्कॉर्पियो भी जो हमारा था फूल गया, छिपकली और स्पाइडर, मतलब लगभग सब चीज़ें फूल गई और कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो अब हम क्या करते हैं कि अब इसको इसमें धर देते हैं और वाकई में कलर बहुत अच्छा आ रहा है। और ये वाइट वाला बहुत बड़ा लग रहा है, बहुत बड़ा फूल गया, बहुत बड़े बड़े फूल गए, बहुत ज़रा ज़रा से थे, बहुत बड़े बड़े हो गए। तो दोस्तों जैसे कि अब जैसे कि हमारा ये अब फूल गए हैं और अब हमारे पास ये है कि अब हम इन्हें आउटडोर लेके चलेंगे और आउटडोर में नाजी बम लगा के इसमें फायर करेंगे और फिर देखते हैं इसका रिव्यू। और वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना। और अब चलते हैं आउटडोर यहाँ से निकल के। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं आउटडोर और जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने एक डब्बे में काट के इसको लगा लिया और अब हम इसमें फायर करेंगे और इस प्रयोग को घर पे ना इस्तेमाल करें। और ये मैंने लगा दिया और बहुत प्यारे लग रहे हैं। और अब देखते हैं कि क्या होता है। देख <laughs> चारों तरफ दिखा दूं। और अब मैं इसमें आग लगाने जा रहा हूँ।
तो दोस्तों ये है मेरी आने वाली कुछ नेक्स्ट वीडियो और इसका भी मैं रिव्यू जल्दी ही दूंगा आपको। और ये स्मोक कलर है और बहुत अच्छा है। और ये गन है स्मोक जो धुआं निकालती है, कलर गन होली स्पेशल। तो दोस्तों ये था मेरा पानी की गोलियों का रिव्यू जो आपने देखा, और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और अगर बहुत अच्छा लगा हो तो शेयर कर देना। और मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आप मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो देख सकें। वीडियो देखने के लिए thank you, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ ऐसा ही रोचक लेके आऊँगा, ये मेरा वादा है।